दिल्ली के मायापुरी इलाके की खाजान वस्ती के निवासियों को पिछले दस दिनों से पीने के पानी की किल्लत जुननी पड़ रही है दरसल इंडुस्ट्रियल इलाका होने के काराण जल बोर्ड की खरों में होने वाली सप्लाई सही तरीके से नहीं उपाती है इस्थानीय लोगों का कहना है सरकारी पार्क पर अथिक्रमण के कारान पंप नहीं लगा पा रहे हैं जल बोर्ड ने इलाके में एक पंप लगवाया था लेकिन दवंगों की तरब से उसे भी बंद कर दिया गया और जिस बज़े से नया पंप लगाना है वहाँ भी दवंगों की तरब से अवैद कपजा किया गया है जिसकी बज़े से लोगों को पानी के लिए इधर उधर भटकना पड़ रहा है जिए पानी कीभ हो पूरी बष्थी को हम औफिस वगया भी जाते पानी के लिए पानी लिए जल-बोर्डवाले हमारी सुनते पर यह जो बार यहां पर है यह हमारे लगने नीदेते तो इसलिए हमारी समस्या को लगने हंगारी 1200गर इतने परिशाने पानी के लिए दूऽरी जगे हमारे बॉरिंग हो गई सब ने वहां पे प्रोटे ने मोटर नहीं डालने दी उन्होंने इसला के नहीं नहीं हमशन passé वहां पर मोटर नहीं डलने देंगे उन्होंने वहां पर केस कर दिया अब हम दूसरी जगे करवाना चाह रहे हैं बोरिंग क्योंकि हमारे को बहुत ज्यादा दिक्कत हैं तीन धाई तीन सो घर हैसे हैं जिनके छोड़ चोड़े बच्चे हैं पानी कहां से लाएंगे पानी की सबत्चा के लिए हुरे जी पानी हमारे सबत्चा 9 साल से चल रही है और अब बाहरा कि पानी आरह いきます अब दिली जलबोड हमारें पूरा स्यों कर रहा है दिली जलबोड ने एक दफा ट्यूबल लगा रहे हैं कि कोशिव भी करी यहां पर लेकिन क्रेट को जैसी भी को यहां से अटवा करके लोगों ने यहां से अटवा दिया खबरों के निश्पक्ष विश्लेशन के लिए सबस्क्राइब करें जनतंत्र टीवी एड प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट डाउनलोड कीचे जनतंत्र टीवी एप को जो कि अविलेबल है गूगल प्ले और अप स्टोर पर अधिक जनकारी के लिए अभी डाउनलोड करें